हलो बच्चो, हाई अवरीवन, चलिए बच्चो रोटेशनल मोशन के डिसकसन को आगे बढ़ाते हैं, इसके कुछ और इंपोर्टेंट कॉंसेप्ट की हम बातचीत करते हैं तो देखो बच्चो, अभी तक हम जितनी भी बातचीत कर रहे थे, उसमें हमने डिसकस किया, रोटेशनल मोशन का कॉंसेप्ट है क्या है, अगर कोई भी बडी रोटेशनल मोशन परफॉर्म कर रही है, तो कौन से पैरामीटर्स उसे अफेक्ट करेंगे, किस तरीके से रोटे अगर कोई देखो प्रफॉर्म कर रहे थे, बातचीत हमने डिसकस किती है, आज इस डिसकसन को हम आगे बढ़ाते हैं, हम डिसकस करते हैं, हमारा अगला तॉपिक, जो कि एक इम्पोर्टेंट एक्सपेक्ट है, अपने रोटेशनल मोशन का, डैट इस रोलिंग मोशन, तो ह देखो बच्चो जैसे मैंने आपको mechanics की starting में बताया था कि total three types का motion हम पूरे mechanics में पढ़ रहे होता है एक तो होता है translational motion, एक होता है rotational motion and third is called rolling motion कहने का मतलब क्या है? चलो इस चीज को visualize करने का try करते हैं, समझने का try करते हैं कि है क्या है जैसे land से मैं बोल देता हूँ, यह मेरे को ground platform दिया हुआ है, clear? और यहां पर बेटा है यह कोई भी एक body है यह कोई भी एक body है, चलो इसको एक perfect shape देते हैं, perfectly बना लेते हैं एक second देखो बच्च, लेट से मैं बोल देता हूँ, मेरे पास यह कोई भी एक body है, first body और इसका बेटा ही यह center point है, जिसको मैं एक velocity देता हूँ मैंने only क्या दिया हूँ है, इसको एक translational velocity दे हूँ है, अब जैसे मैं translational velocity V से इसको खींचू हूँआ, तो यह body अपने इस contact point के respect में आगे slide हो रही होगी क्या किया हूँ है, जैसे ऐसे समझ दो, एक बड़ा है न ट्रक का टायर है, तीक है, उस ट्रक के टायर को आपने रसी से बांदी हो, और ऐसे आगे खींचते हूँ ले जा रहे हो, तो वो गूमते हूँ आगे नहीं जाएगा, वो फिसलता हूँ आगे जा रहा है, और यह ब सेक्टर हमने पढ़ा था, टूली भी इस पर पढ़ा था, रैक्टि लिनियर मोशन की हमने बातकित की, प्रोजेक्ट टैल सर्कुलर वो सारे हमारे ट्रांसलेशनल में ही आते हैं, इवन उनके कॉंसेप्ट भी हमने डिसकस किये थे, काइनेमेटिक सेक्वेशन थी, एफ एक का मोशन आ गया था, रोटेशनल मोशन, रोटेशनल में हमने क्या किया था, कि लेट से कोई भी ये बाडी है, इस बाडी को मैंने एक पॉइंट पर फिक्स कर रखा है, और इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में, अब मैं एक पर्टिकुलर अंगुलर विलांसिटी से इसे रो रोटेशनल मोशन, इसको मैंने क्या डेफाइं किया था, रोटेशनल मोशन और यहां पर हमने टर्म डिसक्चस की, टॉर्क के वारे में पड़ा, अंगुलर मॉमेंटम पड़ा, मॉमेंट ऑफ इनर्सिया पड़ा, और भी कुछ ऐश्टा टर्म्स हमने डिसकस की, उनके रे कर दूँ, that means अब मैं करने वाला क्या हूँ, translational motion और rotational motion, इन दोनों motion को अगर मैं add कर दूँ, तो मैं बोल सकता हूँ, overall इस body की अपनी एक particular translational velocity है, and इस body की अपनी एक particular rotational velocity भी है, मैंने दोनों velocities इस body को impart कर दी, इसके पास अब अपनी translational velocity भी है, इसके पास अपनी एक rotational velocity भी है, तो overall ये body rotate भी होगी, और translational velocity है, इसके कारण ये body आगे भी जा रही होगी, बात आरी साइज मैं, that means मैं बोल सकता हूँ, ये body ऐसे rotate होता हुआ, आगे जा रहा हुआ, ये body इस तरीके से rotate होती हुआ, आगे जा रही होगी, जैसे कि tire का movement होता है, चाहिए वो bike का tire हो, car का tire हो, या truck का tire हो, उसका movement जो होता हुआ, वो rotate होता हुआ, आगे जा रहा है, तो यहाँ पर ये B से आगे कीच रहा है, और मैं का इससे rotate करा रहा है, and that type of motion is called rolling motion. तो आज हम बच्चों discuss करेंगे rolling motion का concept, इन दोनों motion को अब हम combined करने वाले हैं, यहाँ पर body आगे move भी करने वाली है, body rotate भी होने वाली है, और इसी से इसकी definition form होती है, it is the combination of translational motion and of rotational motion, यही इसकी अपनी definition, आज यह बस सवजब है, तो एकदम simple सा form है rolling motion, आपने पूरा पढ़ राता है अगर मैं इसको दो इससे में तोड़ूं, इस बात को मैं अगर यहाँ से explain करना स्टार्ट करूं, कि इसको मैं दो इससे में तोड़ूं, तो translational and rotational is called rolling, translational भी हमने पढ़ लिया था, कभी-कभी तो दो भी option आ जाते है, तो बस हमें इस plus sign को समझना है, कि add कैसे किया है, दौना motion हमें पता है, आर यह बात सवजब मैं, चलिए बच्चो, तो यह बाला diagram आप बना लो, तो translational motion and rotational motion combination is known as rolling motion, लिख लो इससे, फिर हम बात्चित करते हैं, rolling motion की condition क्या होगी, rolling motion का final concept क्या होगा, चलिए, देखो बच्चो, जैसे, मैं एक बड़ यहाँ पर कुछ circle बना लेता हूँ, जैसे मैं ऐसे बोल देता हूँ, कि यह कोई भी square है, इसके पास बेटा अपनी translational velocity भी है, इसके पास अपनी एक rotational velocity भी है, तो overall यह body रोटेट होते उपते आगे जादी होगा, जैसे मैं इहाँ पर बेटा हाइलाइट कर देता हूँ, इधर यह कोई भी एक point है, ठीक है, अब एक time पर यह body rotate होकर कहीं यहाँ पर आई होगी, एक time पर यह body कहीं rotate होकर अपनी इधर आगई होगी, ठीक है, that means जो अपना a point है, अब वो a point अपना move करके यहाँ से कहीं यहाँ पर आगया होगा, क्लियर, ऐसे rotation हो रहा है, ठीक है एक time पर body rotate करके अपनी यहाँ पर आगई होगी, अब a point अपना लेट से यहाँ पर आगया, ठीक है body और आगे rotate होई, अब एक time पर बच्चो यह rotate होकर यहाँ पर आगई, अब a point अपना इधर आगया, फिर finally यह rotate होई, और अब finally a point अपना नीचे आगया, इस type 6 का ऐसे rotation follow रहा होगा, बातारी समझ में कि यह body rotate होते हुए, ऐसे आगे जाती जा रही है, that type of motion is called rolling motion, अगर rolling motion के complete rotation को समझा जाए, तो वो कुछ इस type से होगा, या मैं यहाँ पर बोलू, a point की geometry को अगर मैं draw करूँ, कि a point का movement कैसे हुआ, तो a point का movement कैसे हुआ, आई बात समझ में नहीं आई, clear, कि यह body rotate होते हुए, ऐसे आगे जाती हुए जा रही है, तो overall a point जो है, वो भी move करते हुए, कुछ इस type से गया होगा, और इसका motion, motion जो होगा, वो कुछ इस type से होगा, clear, इस चीज, तो that is called rolling motion, अब आईए, अब देखो, rolling motion हमें समझना आता है, क्योंकि अपने बहुत देखा है, और even जितने भी vehicle का movement है, वो सारा rolling motion है, यहाँ पर जो important point हमारा निकल के आता है, वो होता है बेटा, condition of rolling motion, कि कोई भी body है, वो rolling motion परफॉर्म करे, इसकी condition अपनी क्या हो, तो इसके लिए हम बातचीत करते हैं, यह concept है क्या है, condition of rolling motion क्या है, किस तरीके से इसको लिखा जाए, तो देखो भाज़ो, जैसे condition को समझने से पहले, हमें एक दो word के बारे में समझना होगा, जैसे हमारा सबसे पहला word आख पर आता है, प्यॉर्रोलिंग, रोलिंग बढ़ हमें समझने आ रहा है, सबसे पहले हम बातचीत करते हैं, प्यॉर्रोलिंग बढ़ का मतलब क्या है, दीरे दीरे हम इस चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए जाएंगे, जैसे अगर मैं यहाँ पर प्यॉर्रोलिंग के बारे में बातचीत करूँ, अगर आप वीकल के मोशन को आपजर्ब करो, एक तो वीकल आप कार ड्राइब कर रहे हो, हाइवेपर ड्राइब कर रहे हो, अगर आप हाइवेपर वील के मोशन को आपजर्ब करोगे, तो वील परफेक्टिली रोल होते हुए आगे जा रहे हैं, क्लियर? अब मैं बोल देता हूँ, वील के स्लिप होने की भी टेंडेंसी होती है, लेकिन वो आगे कम जा रहा होगा, क्लियर? या मैं ऐसे बोल दूँ कि मैंने रोड पर ओईल फैला रखा है, अब आप वीकल को चला रहे हो, तो वो स्लिप जादा होगा, मतलब स्लाइड जादा करेगा, वील रोटेट कम होगा, तीनो टाइप के मोशन में वील रोटेट हो रहा है, तीनो टाइप के मोशन में वीकल जो है, वो हमारा मूव तो करीड़ा है, तीक है, जैसे मैंने वीकल के मूवमेंट की बातचित की, तीन टाइप के रोड मैंने यूज में ले लिए एक तो मैंने बोला बेटा परफेक्ट हाई वे है एक दम स्मूथ एक बेटा मड़ी रोड है ठीक है और एक ओईली रोड है ठीक है जिस पर ओईल फैला हुआ है परफेक्ट हाई वे पर अगर आप मोशन को आपजर्व करते हो तो हेर वी कैन से वीकल इस परफार्मिंग प्योर रोलिंग तो इन दोनों केसे में बोड़ी प्योर रोलिंग परफॉर्म नहीं करता है तो सबसे पहले हमें समझना है प्योर रोलिंग वर्ड का मतलब क्या है कि एक परफेक्ट मोशन होना चाहिए देर इस नो सलाइडिंग और स्लिप्ण ना तो बोड़ी स्लाइड हो ना ही बोड़ी स्लिप करें दें डैट टाइप अप मोशन अप टायर इस कॉल्ड प्योर रोलिंग जो की स्मूथ हाईवे पर परफॉर्म होने वाला है muddy roll और oily roll पर नहीं हुआ clear? आरे बात सवर्ज में तो इसकी condition क्या बनती है कि कव ये pure rolling को perform करेगा तो देखिए मैंने बोलाई कि कोई भी slide या slipping ना हो इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि ये जो contact point है इसकी अपनी कोई भी velocity नहीं हो अगर contact point की velocity होगी जैसे कोई भी ये body है इस body को मैंने बिटा contact में रखा हुआ है अगर इसके contact point की velocity है वो इस body को आगे कीचेगा ये slip और slide हो सकता है अगर contact point की velocity नहीं है तो ये अपने हाँ rotate होता हुआ आगे जाएगा तो यहां से देखिए कहने का मतलब क्या है condition क्या निकल के आती है और ये सबसे important है इसको आपको directly push सकता है जैसे अगर मैं सीधा-सीधा motion को observe करूँ तो ये अपनी V velocity से जा रहा है V velocity से जा रहा है तो A बेटा ये complete circle का movement कवर किया अगर A की मैं length लिखता हूँ इसने कितनी length कवर की which is equal to 2 pi r अगर आप A की length लिखोगे तो A ने कितनी length है आपर कवर किया है 2 pi r right that means मैं बोल सकता हूँ here velocity that is equal to होता है बेटा distance upon time distance तो अपना कितना होगा बेटा 2 pi r और time कितना होगा अपना time period क्योंकि एक पूरा revolution हो आपने परड़ा का है बेटा 2 pi upon time period which is equal to होता है omega that means velocity that is equal to होगा r omega that is the condition of pure rolling अगर V और omega का combination इस बात को satisfy करता है V equal to r omega है तो here we can say body is performing pure rolling that means highway पर ये condition अपनी satisfy होती है highway पर हमेशा V equal to r omega होता है इसलिए body pure rolling परफॉर्म करती है तो ये सबसे पहला concept हमारा निकल के आता है rolling motion क्या है ये बात अच्छे से समझ में आती है rolling motion में vehicle का movement कैसा है वो भी हमें दिख रहा है लेकिन कब वो pure rolling परफॉर्म करेगा when V is equal to r omega जैसे ही वो muddy road पर गया तो यहाँ पर बेटा V r omega से छोटा हो जाएगा क्या हुआ मड़ी road पर body rotate जादा कर रही है tire rotate जादा हो रहा है आगे कम जा रहा है मतलब translational velocity कम है comparatively to omega तो muddy road पर V is less than omega हो जाएगा so here I can say V is less than r omega oily road पर body slip जादा होती है comparatively to their rotation so here I can say V is greater than होगा r omega but highway पर smooth road पर V equal to r omega होगा and body pure rolling perform करेगी this is the standard condition आरे यह बास सब्सक्राइब है इस बात को मैं दूसरे तरीके से भी drive करूँगा इसी बात को हम दूसरे तरीके से भी हम लिखने वाले हैं कि कैसे हमारी condition drive होती है यह मैंने method बता है जो एक practical way है जिसको हम आसानी से visualize कर सकते है आसानी से हम इसे समझ सकते है तो बच्चो इस चीज को note down करो condition of pure rolling is V equal to r omega और कब वो pure rolling करेगा कब वो pure rolling नहीं करेगा लिख लो इसे फिर बात्सीत करते हैं आगे के चलिए देखो बच्चो जैसे अगर मैं आपर बोल देता हूं आपको दिया हुआ है यह कोई भी दील है यह इसका अपना center point है जिसकी अपनी translational velocity है भी और यह rotate हो रहा है अपना omega से इसके अपनी translational velocity कितनी है V and it is rotating with angular velocity उमेगा अब देखे बच्चो मैं जैसे यहां पर कुछ point mark कर देता हूं जैसे सबसे पहला इसका contact point है A A point मैं mark कर देता हूं A point पर check करते हैं velocity क्या होते हैं तो आपने पढ़ा था rigid body concept में अगर body को मैं V velocity से pull कर रहा हूं तो that means complete body particle को मैं V velocity से pull कर रहा हूं अगर मैं body को V से खीच रहा हूं तो सारे particle को खीच रहा हूं ऐसा थोड़ी है कि बस center को ही मैं खीच रहा हूं बतारी सवज में मतलब कि पूरी की पूरी body V से आगे जा रही है तो A point की आगे की तरफ तो velocity होने वाली है additionally ये body rotate हो रही है omega से तो ये A point को पीछे की तरफ ले जाएगी इसलिए A point की पीछे की तरफ एक velocity होगी linear velocity और वो हो जाएगी अपनी r omega आपने सीधा सीधा पढ़ लगा है बिटा कि velocity को linear velocity निकालने का relation होता है V equal to r omega तो पीछे की तरफ क्या आगई? r omega that means अगर मैं लेखता हूँ बिटा velocity at A point velocity at position A which is denoted by VA that is equal to अपना आएगा V minus r omega V आगे की तरफ है, r omega पीछे की तरफ है तो ये हो जाएगा अपना V minus r omega right and for pure rolling मैं इसे दूसरे तरीके से अब आपको बता रहा हूँ for pure rolling pure rolling की condition क्या है? कि ना तो यहाँ पर कोई sliding हो, ना यहाँ पर कोई slipping हो that means A point पर जो velocity होनी चाहिए वो अपनी क्या होनी चाहिए? 0 होनी चाहिए जो contact point है उस पर velocity 0 होनी चाहिए तो मैं बोल दूँगा V minus r omega which is equal to क्या होगा? 0 so here you can say कि V that is equal to क्या आना चाहिए r omega this is the condition of pure rolling जो मैंने पीछे आपको इसके motion को analyze करके drive कराई थी अब हमने बिटा इसको conceptually drive किया है कि यह pure rolling perform करेगा जब V equal to r omega आई बात सब्सक्राजी में तो पहला concept अपना क्या हो गया? condition of pure rolling motion which is equal to V equal to r omega right? इसे आपने उपडाउं कर लो बच्चों यह भी एक्डम छोटा सा concept है कि कोई भी body power rolling क्यूं perform करेगा तो उसकी condition अपनी क्या हो? लिख लो चली अगले concept की बात चीट करता है तो देखे पहला problem जो यहाँ पर बनती है velocity at different, different पूजी साथ सबसे पहला question जो आप से पूछ लेता है वो velocities पूछ लेता है body particle की velocities क्या हो? at different, different पूजी साथ कहने का मतलब क्या है? कि कोई भी हमें ground दिया हुगा है और यह कोई भी एक body है correct? यहाँ पर बेटा यह इसका center point है जिसके अपनी velocity है V और यह rotate हो रहा है अगर मैं यहाँ पर bottom most पर तो A point जो मैं mark कर रहा था तो A point पर अगर मैं velocity लिखता हूँ तो आगे की तरफ तो आएगी सर V और पीशे की तरफ जाएगी हमारी R omega तो मैं बोल दूँँगा V A that is equal to V minus R यह पर velocity तो बड़ी आसानी से लिख सकते है V minus R omega और यहाँ पर यह pure rolling है तो V equal to R omega हो जाएगा which is equal to आप इसे 0 भी बोल सकते है which is equal to 0 because V that is equal to R omega pure rolling condition चलिए आगे और extend गर देते हैं correct लेकिन standard यह होगा अगर मैं बिटा यहाँ पर top पर B point mark करता हूँ कि B point पर velocity क्या होगी B point पर check करते है velocity की value क्या होगी वही same concept अगर body को मैं V से slide करा रहा हूँ तो सारे points को slide करा रहा हूँ तो एक तो V होगा additionally body rotate हो रही है B की tendency आगे जाने की है तो इस पर एक बिटा अपना R omega भी आ रहा होगा तो मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ बिटा second point velocity at B point which is equal to हो जाएगी V plus R omega B point पर अगर मैं velocity लिखूँगा तो यह अपनी आईगी V plus R omega जैसे अगर बच्चों मैं यहाँ पर mark करता हूँ यह C point है C point पर velocity क्या होगी इसके बारे मैं बात चीट करता है C point पर velocity को कैसे लिखा जाए इसकी value क्या होगा तो देखिए एक तो यह आगे slide हो रहा है तो V हो गया नीचे इस पर आजाएगा R omega तो अगर मैं C पर लिखता velocity at C point in vector format तो यह आता है एक तो हमारा V I cap plus R omega minus के जिसको अगर आप solve करते amount को अगर आप निकालते तो यह होता X component का whole square plus Y component का whole square that means C point पर जो velocity आती which is called right निकाल पा रहे हो जैसे random भी एक और point ले लेता हूँ मैं यह आपर D point में इदर ले लेता हूँ कि यह कोई भी D point है इसकी distance है अपनी small r इदर लग देता हूँ जिससे आप confused ना हो मुझे यहाँ पर लिखना है इसकी velocity क्या होगी अब इस velocity को कैसे लिखा जाए D point पर velocity कितनी है तो देखिए एक तो यह slide हो रहा है तो आगे तो B हो गया ठीक है और इदर का sense के खारण क्या आगया और इसमें angle की लेट से हो गया अपना theta correct तो अगर मैं बिटा D point पर velocity लिखता तो यह हो जाता अंडर root of A square plus B square plus 2AB cos that is the amount of velocity at D point that is the amount of velocity at D point की D point पर velocity कितना होगा आरे बात साइज में तो इसको भी आपने उड़्डाउं कर लो velocity A point पर कितना होगा B point पर कितना होगा C पर कितना होगा D point पर velocity अपनी क्या होगी कैसे हम इसको लिख सकते हैं correct तो आप किसी भी point पर velocity निकाल सकते हो मैं इस body पर कहीं भी point mark कर दूँ बस हमें basic mechanics का और vector format का यूज में लेना है उसको यूज में लेते हुए हम velocity को calculate कर सकते हैं velocity हम कैसे लेखेंगे चलिए तो इस concept को भी आप note down करो पहली जो question हमारा बन सकता है वो यहाँ पर बन सकता है velocity अपना क्या होगा right second हम प्राप्लम बना सकते हैं acceleration पर acceleration generally पूछता नहीं है लेकिन अगर पूछ ले तो इसके लिए हम एक additional concept को और ही लेके चलना है acceleration को कैसे लेखेंगे चलिए जैसे अगर मैं बातचीत करूँ अगला second जहाँ पर हम question बना सकते है acceleration at different position देखो बाच वही हमें ये कोई भी एक प्लेट फॉर्म दिया हुआ है और मैं बोल देता हूं ये कोई भी अपने पास भील है ठीक है जिसके अपनी velocity है हम मैं इसको ए ऐसी लेशन से आगे कीच रहा हूं और इसको मैं alpha से rotate भी करा रहा हूं मैंने इसको acceleration भी दे दिये A से मैं इसको कीच रहा हूं और alpha से rotate करा रहा हूं तो इसमें बस एक दो point है एक additional point इसमें add on हो जाता है इसलिए मैं ये acceleration का आपको concept बता रहा हूं अगर आपसे पूछ ले लेट से यहाँ पर बेटा ये कोई भी A point mark है आपको बताना है A point पर acceleration की value अपनी है तो देखिए एक तो ये इसको आगे खींच रहा है तो आप सीधा सीधा बोलोगे सर एक तो A होगा एक पीछे की side इस पर सर R alpha आजाएगा एक तो आगे की तरफ A होगा एक पीछे की side अपना R alpha आजाएगा तो एक तो आप लिखोगे A I can plus R alpha minus I can सर दो acceleration तो आजाएगे और कोई acceleration होगा क्या तो देखिए बच्चों यहाँ पर एक और acceleration होगा जो concept है जिसके गारण मैंने यह topic यहाँ पर opt किया है कि actual मैं यह body rotate भी हो रही है rotate हो रही है तो यह point भी rotate हो रहा है और अगर कोई body rotate हो रही है that make point के respect में move कर रही है तो यहाँ एक centipetal acceleration भी होगा इसलिए यहाँ पर आप लिखने वाले हो here is a centipetal acceleration that is a AC चेखिए इस body पर 3 acceleration होंगे एक a अगर हमने दिया है alpha दिया है तो वो तो 2 हो गए और एक ac हो गए अगर हमने कोई भी acceleration नहीं दिया है जैसे मैं अगर ऐसे बोलता कि यह कोई भी अपने पास body है इसके अपनी velocity है v और यह है omega अब a point का आप acceleration बताओ तो इस वाले case में only इसका acceleration centipetal होता यह हो जाता हमारा AC यह इसमें simple c learning है अगर external acceleration मैंने impart किये हैं जब तो acceleration को आप ऐसे लिखो गए और अगर b और omega ही है इनमें कोई change नहीं हो रहा है तो उस case में जो acceleration हो जाएगा डेटेजा AC अगर आप यहां पर b point के लिए mark करते तो इधर a आता इधर r alpha आता नीचे इस पर आ जाता सेम आप c point पे निकाल सकते हो d point पे निकाल सकते हो तो कहीं भी निकाल सकते हो जैसे अगर मैं value भी लिखता हूँ a b vector तो यह अपना बन जाता बच्चो a i cap प्लस r alpha i cap प्लस ac minus g इस तरीके से हम acceleration की value को different different position पर भी लिख सकते हैं different different जगे हम निकाल सकते हैं आर यह बास सविज में clear तो यह तो हो गया basic introduction of rolling motion rolling motion है क्या है rolling motion की condition क्या है कैसे rolling motion प्योर rolling उसे बोला जाएगा अब आती है बेटाए इसकी mechanics की यहाँ पर कितनी velocity होगी velocity कम कैसे होगी जादा कैसे होगी कैसे numerical हमारे frame हो सकते हैं अब हम बातचीत करेंगे उस mechanics की बारे में अभी तक हमने just a idea लिया है rolling motion है क्या है कैसे rolling motion की condition को लिखा जाएग अगर आपकी यहाँ तक कोई भी query है तो you can ask on your respective telegram so thank you for watching this video now we'll continue next topic in next video thank you